यहाँ जो होशियार विद्यार्थी है, जो फर्स्ट क्लास में अच्छे पास होते हैं, मानकर स्मृति संस्था के द्वारा बासठ लड़के और तिरपन लड़की नागपुर में हमने एजुकेशन के लिए लाए हैं उनको, और पाँच से बारह वर्ग में ये लड़की, ये नंदनवन में हिंदू मुलींची शाळा है, रवि फडणवीस उसके प्रमुख है, वहाँ बच्चियाँ पढ़ती है, आदिवासी लड़कियाँ, और खेलों में इन खासदार क्रीड़ा स्पर्धा में इन लड़कियों को प्राइजेस मिले हैं। आप जरूर इस पर स्टोरी करिए लड़कियों के ऊपर, उनका प्रावीण्य और बहुत अच्छा शिक्षण वहाँ उनको मिल रहा है। हिंदू मुलींची शाळा और तिलक विद्यालय यहाँ हमने ये शुरू किया है और मुझे लगता है कि इससे ये लड़कियाँ अपने जीवन में काफ़ी आगे जाएगी। बाद में 115 लड़के लड़कियाँ अंजनगांव सुरजी के हमारे जो जितेंद्रनाथ महाराज का जो हॉस्टल है उसको भी हम लोग मदद कर रहे हैं। कौशल्य विकास, ये अपने पैरों पर कैसे खड़े हो, तो इसके लिए वर्धा में आरवी की मैंने बात की। ज्ञानदा गुरुकुल पुणे इनके सहकार्य से प्लम्बिंग इस विषय पर एक साल से हम कार्य कर रहे हैं। 60 तरुणों को हमने प्रशिक्षण पूरा कर दिया है और इसमें से 26 तरुण लोगों को पुणे में नौकरी मिल गई है और बाकी तरुण स्वरोजगार करके अपने गांव में काम कर रहे हैं। ग्रामोद्योगी प्रशिक्षण मार्गदर्शन शाला, ये प्रशिक्षण वर्ग गढ़चिरौली और गोंदिया जिले की कुछ निवडक इच्छुक उद्यमी जो है, उद्योजक, उनको प्रशिक्षण और मार्गदर्शन करने के लिए हम तज्ञ व्यक्ति के द्वारा मार्गदर्शन करते हैं। और इसमें आदिवासी विकास विभाग, लीड बैंक, खादी ग्रामोद्योग आयोग आदि संस्था का भी अधिकारी मार्गदर्शन करते हैं। ग्रामीण क्षेत्र के तरुण महिला बचत गट, शेतकरी फार्मर प्रोड्यूस कंपनी, शेतकरी बचत गट द्वारा लघु कुटीर उद्योजक जो तैयार करने के लिए पथदर्शी उपक्रम को भी हम इम्प्लीमेंट करते हैं और हर समय प्रशिक्षण सबको देते हैं। इसमें 50 से 60 नागरिक उपस्थित रहते हैं। मैं तो आखिर सभी एमएलए, एमपीज को, जिला पंचायत, पंचायत समिति और इनको लगातार आह्वान करता हूं कि सही में यही राजनीति है। We need to redefine the definition of politics. समाज कारण, राष्ट्र कारण, विकास कारण, सेवा कारण, ये राजकारण है। जो चल रहा है वो केवल सत्ता कारण है। तो हम सत्ता कारण भी करें, पर सेवा कारण, विकास कारण अगर करेंगे तो सोशो इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन होगा। और पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का जो हमारा मिशन था कि हमारे समाज में जो शोषित है, पीड़ित है, दलित है और सामाजिक आर्थिक शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े हुए हैं, जिनके पास रहने के लिए मकान नहीं है, खाने के लिए रोटी नहीं है, शरीर पर कपड़ा नहीं है, उस दरिद्र नारायण की हम सेवा करें और जिस दिन उन व्यक्तियों को रोटी, कपड़ा और मकान मिलेगा, उसी दिन हमारा कार्य पूरा होगा। ऐसा अंत्योदय का सामाजिक आर्थिक चिंतन ये हमारा उद्दिष्ट भी है और मिशन भी है। काम करने के लिए समस्या बहुत ज़्यादा है और इसलिए हमको अभी एटीजी भी मिला है। तो आपके मार्फत मैं जो दानशूर व्यक्ति है हमारे विदर्भ के, नागपुर के, उनको आह्वान करता हूँ कि एक स्कूल की जिम्मेदारी पचास हजार रुपये की होती है। वो चेक से हमारे लक्ष्मणराव मानकर स्मृति संस्था हमको जरूर मदद करें, इन उपक्रमों के लिए मदद करें। हम कपड़े जूते जब भी इकट्ठा कुछ करेंगे उस कार्य में मदद करें। अब ये मुझे खुशी है कि गढ़चिरौली जिले में हमारे तीन सौ सत्तावन स्कूल है, शिक्षक तीन सौ सत्तावन, प्रवासी जो मार्गदर्शक है वो 43 और टोटल हमारे विद्यार्थी गढ़चिरौली जिले में दस हजार बीस और ग्राम शिक्षा समिति के सदस्य है दो हजार चार सौ नव्यानवे। फिर चंद्रपुर जिले में हमारी चवालीस शाला है, शिक्षक है चवालीस, प्रवासी कार्यकर्ता जो पर्यवेक्षक है पाँच, विद्यार्थी संख्या बारह सौ नव्वद और ग्राम शिक्षा समिति के सदस्य तीन सौ एक। नागपुर में हमारी 40, नागपुर जिले में 49 स्कूल है, 49 टीचर है, तीन प्रवासी कार्यकर्ता है पर्यवेक्षक और टोटल विद्यार्थी है चार हजार पाँच सौ अट्ठासी। टोटल हमारी ग्राम शिक्षा समिति में एक हजार छत्तीस लोग हैं। अमरावती में हमारे एक सौ तिरसठ स्कूल है मेलघाट जिले में, ये एक सौ तिरसठ शिक्षक है, इक्कीस प्रवासी कार्यकर्ता है, विद्यार्थी संख्या एक हजार तीन सौ पचास है और ग्राम शिक्षा समिति तीन सौ अठहत्तर है। अकोला जिले में हमारे चौपन स्कूल है, चौपन शिक्षक है, छह सुपरवाइजर प्रवासी कार्यकर्ता है, बारह सौ छियानवे हमारे विद्यार्थी है और तीन सौ अठहत्तर ग्राम शिक्षा समिति के सदस्य हैं। यवतमाल जिले में एक सौ सैंतालीस हमारे संख्या है स्कूल की, एक सौ सैंतालीस टीचर है, अठारह प्रवासी कार्यकर्ता है, तीन हजार छह सौ चालीस हमारी विद्यार्थी संख्या है और एक हजार उनतीस ग्राम शिक्षा समिति के सदस्य हैं। बुल्ढाना जिले में हमारे चौपन स्कूल्स हैं, चौपन शिक्षक हैं, छह प्रवासी कार्यकर्ता है, बारह सौ छियानवे विद्यार्थी है और तीन सौ अठहत्तर हमारी ग्राम शिक्षा समिति है। अगर इसकी हिसाब लगाया जाएगा तो एक हजार सोलह स्कूल, एक हजार सोलह शिक्षक, एक सौ बाईस पर्यवेक्षक, यानी टोटल संख्या हो जाएगी करीब बारह सौ। बाद में विद्यार्थी संख्या है सत्तावीस हजार छह सौ चौरासी, यानी अट्ठाईस हजार। और ग्राम शिक्षा समिति में जो लोग हमको मार्गदर्शन करते हैं वो सात हजार एक सौ बारह है। मैं मानता हूं कि ये कार्यक्रम शायद पॉलिटिकल एजेंडा में कितना महत्व देता है आप लोग तय करें, पर एक ग्रास रूट का सामाजिक आर्थिक परिवर्तन का काम है और आपके, आप जैसे संवेदनशील पत्रकार इस काम को और लोगों तक पहुंचाने में विशेष रूप से अगर मदद करेंगे तो बहुत अच्छा होगा। हमें प्रसिद्धि नहीं चाहिए, इस कार्य में काम करने वाले शिक्षक, पर्यवेक्षक उनको चाहिए। आप कभी ये चार दिन के जो मार्गदर्शन है, इसमें जो शिक्षक जो नृत्य प्रस्तुत करते हैं, उनकी कलाएं प्रस्तुत करते हैं, गोंडी भाषा में गीत गाते हैं, तो मुझे लगता है जरूर आप इसको शूट करिए। आप जो टीवी वाले होंगे तो उसके कार्यक्रमों को लोगों तक लेके जाइए। हमारे वहाँ कौस्तुभ से आप संपर्क करेंगे तो वहाँ आपको सबको, आज भी कार्यक्रम चालू है, कल भी है। और कल जो हमारा रजत शर्मा जी का कार्यक्रम है परसों संडे को, तो उस कार्यक्रम में आप सब लोग जरूर रहिए और कार्यक्रम की प्रसिद्धि भी आपके मार्फत होगी। दूसरा, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद अगर आप उसको लिखेंगे तो मैं नागपुर में प्रबुद्ध नागरिकों को भी आह्वान करूंगा कि इस कार्यक्रम में वो बड़ी संख्या में उपस्थित रहे और आदिवासी टीचर्स को और प्रोत्साहित करें, उनके पीछे खड़े रहे, उनके सबके सहयोग और शुभकामनाओं से ये कार्यक्रम और आगे जाए।